हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद, वंदे मातरम। जी हां, अगर आपने भी Delhi Police constable 2023 का फॉर्म फिलअप किया है तो अगर आपने भी छोटी सी ये मिस्टेक कर दी है तो भाई आप एग्जाम से चूक सकते हैं। जी हां, आपका फॉर्म भी रिजेक्ट हो सकता है और आप एग्जाम में आपको बैठने भी नहीं दिया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, एसएससी ने एक नया नोटिस जारी किया है, अगर जिसने भी गलती की है तो उसका यहाँ पर फॉर्म रिजेक्ट माना जाएगा। जी हाँ मेरे भाई, देखो अगर आप कितनी भी तैयारी कर रहे हो एग्जाम को लेकर, कितना भी सीरियस हो, लेकिन अगर आपने ये फॉर्म में गलती छोटी सी कर दी है तो आप एग्जाम से हाथ धो बैठोगे। इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना कि क्या है इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी आप सभी को मिलेगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं आप सभी को इन्फॉर्मेशन जो देने वाला हूँ वो यहाँ पर बिल्कुल सटीक देने वाला हूँ जो एसएससी ने यहाँ पर बोला है। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं बात करूंगा यहां पर अगर आप भी Delhi Police constable 2023 की तैयारी कर रहे हैं तो यहां पर मैं आप सभी को दोस्तों एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं। देखिए, सबसे बड़ा जो पोर्शन है वो जीके का है। जीके में दोस्तों आपको 50 क्वेश्चन आने वाले हैं। अगर 50 में से दोस्तों अगर यहाँ पर आप 40 से 45 क्वेश्चन कर देते हैं, जो बहुत बड़ा टास्क है कि हो नहीं पाता है, मैं समझता हूं, लेकिन अब हो पाएगा वो किस तरीके से, क्योंकि मैं आप सभी को यहां पर दे रहा हूं टॉपिक वाइज दोस्तों यहां पर जीके के क्वेश्चन। जी हाँ, जैसे आप सभी को पता है जिसमें दोस्तों आप सभी का यहाँ पर जो है ज्योग्राफी रहेगा, हिस्ट्री रहेगा, पॉलिटी रहेगा, साइंस रहेगा, इकोनॉमिक्स रहेगा, स्टेटिक जीके रहेगा। अगर आप ये सारे पीडीएफ लेना चाहते हैं विद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की, विद एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं वो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं और मैं यहाँ पर आप सभी को दे रहा हूँ कंप्लीट दोस्तों पीडीएफ, वो भी Delhi Police का स्पेशलिस्ट, कि आप सभी को यहाँ पर प्रीवियस ईयर का आपको करना कुछ नहीं है, केवल दोस्तों सौ रुपये का पेमेंट करना है। और आप सभी यहाँ पर जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है पाँच साल के लगातार, जो पाँच साल से एसएससी लगातार Delhi Police का जो Delhi Police में पूछ रहा है, जो पहले 2020 में एग्जाम हुआ था, इसलिए इससे पहले 2017 में हुआ था, तो उन सभी के जो पीडीएफ हैं आप सभी को मिल जाएगा। बस इस नंबर पर आप सभी को है मैसेज करना है। ये नंबर दोस्तों आपकी फ़ोन की स्क्रीन पर जो दिया गया है, ठीक है, जो भी लेना चाहता है यहाँ पर आप पीडीएफ को ले सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको नोटिस दिखाता हूं जो एसएससी ने जारी किया है। यहाँ पर आप देखेंगे इंपॉर्टेंट नोटिस है, बारह दस दो हज़ार तेईस को जारी किया गया, यानी बारह अक्टूबर को ये नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ऊपर लिखा गया है, क्योंकि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी एसएससी ही आपका Delhi Police का एग्जाम कराने वाला है। इसने लिखा है दोस्तों, staff selection commission is commented to maintain sensitivity of its examination at all cost. ठीक है, तो यहाँ पर देखो आप सारा चीज देखेंगे इन दस एंडवियर, ठीक है, ये सारी चीज़ आप जैसे दोस्तों पढ़ेंगे नीचे तो आपको यहाँ पर एक चीज़ मिलेगी देखने को, यहाँ लिखा है, मैं सारी चीज़ आपको बताऊंगा इसमें इसका हिंदी मतलब क्या है। तो यहाँ आप देखेंगे दोस्तों यहाँ लिखा है कि since the photo uploaded in the application form has to be not more than three month old. इन्होंने बोला है अगर आपने अपने फॉर्म में तीन महीने से पुराना फोटो अगर यहाँ पर फिल इसमें अटैच करा दिया है तो आप यहाँ पर बहुत बड़ी गलती कर दी है। जी हाँ दोस्तों, तीन महीने से पुराना अगर आपने फोटो फिलअप करा दिया है, अब आप बोलेंगे एसएससी को थोड़ी पता है कि ये तीन महीने पुराना है। जी हाँ, पता होता है। क्यों? क्योंकि अब एसएससी के दोस्तों एग्जाम में एक नया रूल हो चुका है कि जब आप एग्जाम देने जाएंगे दोस्तों, वहां पर जो आपका एग्जाम होगा सेंटर पर, आगे लिखा है कि अगर दोस्तों सेंटर पर ये मैच नहीं हो पाया फोटोग्राफ, फोटोग्राफ अगर आपका सेंटर पर मैच नहीं हो पाया तो भाई साहब आपको एग्जाम सेंटर से बाहर कर दिया जाएगा। नीचे आप देख, देख सकते हैं सारा कुछ लिखा गया है। यहाँ देखेंगे दोस्तों ये लिखा है examination their appearance match with the photograph uploaded in the application, यानी एप्लीकेशन आपका जो फोटोग्राफ पे एप्लीकेशन पे जो आपका फोटोग्राफ है वो मैच नहीं हो पाया तो आप एग्जाम से भी हाथ धो बैठोगे। In case of mismatch of appearance which with the photograph uploaded at the application stage, the candidate will not be allowed। देखो यहाँ क्या लिखा है, the candidate is not be allowed, यहाँ देखो नीचे लिखा है not be allowed to the appear in the examination, यानी उसको एग्जामिनेशन में नहीं बैठने दिया जाएगा। अगर आपका तीन महीने से पुराना फोटो है, वो कैसे पता करेंगे? क्योंकि उनके पास अब मशीन होगी, वहां पर आपका फोटो मैच किया जाएगा। अगर फोटो आपका बैठता है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं, बहुत बहुत तीन दो दो साल पुराना, एक एक साल पुराना फोटो लगा देते हैं, उसमें तो रहते हैं दोस्तों दुबले पतले, और अब आते हैं फूल के मोटे, तो कैसे मैच होगा? या पहले मोटे होते हैं फिर आप पतले होके आते हैं, तो ऐसा कैसे मैच हो सकता है? अब आप बोलेंगे भैया क्या क्या बता रहे हो यार, ऐसा थोड़ी होता है। देखो मैं आपको इसका प्रूफ भी दिखा देता हूँ कि कैसे होता है दोस्तों आपका फॉर्म रिजेक्ट, ठीक है। देखो एसएससी ने यहाँ पर दोस्तों जो ठीक माना है वो फोटोग्राफ सबसे ऊपर वाला माना है कि भैया अगर आपका ऐसा फोटोग्राफ है तो आपका फॉर्म यहाँ पर मान्य होगा, यानी आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर आपका फोटो तीन महीने के बाद का भी है, यानी तीन महीने पुराना भी है, लेकिन उसमें अगर आपने ये गलती भी कर दिया तब भी आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। यहाँ रखना, अगर आपने एक्स्ट्रा कलर कर दिया है, टू क्लोज कर दिया है, यानी अपना चेहरा दिखा दिया है बस, या हेड वगैरह पहन लिया है, या दोस्तों आपका जो फोटो है कुछ इस प्रकार से धुंधला है, ब्लर है, या इसने आपने यहाँ पर बिल्कुल ब्लर कर दिया है, फोटो को उल्टा कर दिया है, स्मॉल कर दिया है, छोटा कर दिया है, डार्क कर दिया है, या आपने सन ग्लासेस पहन लिए जिसे स्पेक्टिकल्स कहते हैं, ठीक है, आपने यहाँ पर जो फिशिंग है अपना साइड में किया हुआ है, या छोटा फोटो कर दिया है, या रात में फोटो खींचा हुआ है डार्क में, तो भाई फोटो यानी आपका फॉर्म रिजेक्ट माना जाएगा। मैं आपको एक सब प्रूफ दिखाता हूँ, आप देखो। तो देखो एक लड़के ने दोस्तों यहाँ पर जो है भाई साहब ये पुराना है, एक लड़के ने दोस्तों क्या है ना अभी यहाँ पर अपना फोटोग्राफ जो था वो अपना चश्मा पहन के, चश्मा पहन के पढ़ते हैं सब लोग, चश्मा पहन के फोटो खिंचा लिया। अब चश्मा पहन के फोटो खिंचा लिया तो मेरे भाई क्या हो गया, फॉर्म हो गया रिजेक्ट। जी हाँ दोस्तों, यहाँ देखो यहाँ लिखा है ना स्पेक्टिकल्स, यहाँ पर देखेंगे नीचे, और नीचे आप दिखाऊंगा मैं आपको, देखो ये, ये भी यहाँ पे लिखा है स्पेक्टिकल्स का मतलब देखो ये इस प्रकार से उसने इस प्रकार से चश्मा खींच के फोटो खिंचा दिया। अब देखो उसका फॉर्म क्या हो गया, रिजेक्ट हो गया। ये देखो रिजेक्ट लिखा हुआ है, आप खुद देखिए if rejected, इसका रीजन क्या है, रीजन ही बताया कि आपने भैया चश्मा के चश्मा पहन के फोटो खिंचा दिया। एक और दिखाता हूं मैं आपको। देखो बहुत सारे भाई क्या सोचते हैं कि हमने यहाँ पर अपना एप्लीकेशन जो स्टेटस है वो चेक कर लिया है यहाँ पर, यानी ये पुराना दिखा रहा हूँ मैं आपको। अभी एक हमारे भाई का सीजीएल का एग्जाम हुआ था, अच्छा खासा था पढ़ने में, लेकिन क्या हुआ भाई उनका फॉर्म रिजेक्ट हो गया। उन्होंने यहाँ पर चेक किया था, अरविंद कुमार नाम उनका, यहाँ पर देखेंगे अरविंद कुमार नाम है उनका, तो ये देखेंगे अरविंद कुमार लिखा गया है। उन्होंने लिखा था कि मेरा सीजीएल का जो एग्जाम 2021 वाला है, मैं सीजीएल क्या दिखा रहा हूँ क्योंकि अभी Delhi Police का आया नहीं है, क्योंकि एसएससी कंडक्ट कराता है और एसएससी आपका सीजीएल कराता है, एसएससी Delhi Police कराता है, ठीक है। तो ये उन्होंने यहाँ पर देखा था कि एप्लीकेशन स्टेटस उनका एक्सपेक्टेड दिखा रहा है, एक्सेप्टेड दिखा रहा है, एक्सेप्टेड दिखा रहा है, लेकिन क्या हुआ, उन्होंने यहाँ पर तो देखा एक्सेप्टेड दिखा रहा है, लेकिन उसके बाद उन्होंने यहाँ पर देखा कि भाई साहब हमारा दो दोस्तों Delhi Police का जो था ना अरविंद कुमार का भाई का सीजीएल का 2021 का टीयर वन का अच्छी खासी तैयारी थी भाई, मेरे भाई की, बहुत अच्छा था पढ़ने में, लेकिन क्या हुआ कि स्टेटस बाद में जब उनको दिखाया, जब उनका एग्जाम था बिफोर एग्जाम, एग्जाम से पहले जब उनको देखा तो फोटोग्राफ ब्लर। अब उन्होंने वहां तो दिखाया नहीं, जब आपने फॉर्म फिलअप किया था वहां तो उन्होंने दिखाया नहीं, लेकिन यहां पर उनका दिखाया गया फोटोग्राफ आपका ब्लर है मेरे भाई, इसलिए आपका फॉर्म हम रिजेक्ट कर रहे हैं। रीजन उन्होंने ये बता दिया कि फोटोग्राफ ब्लर है आपका। मैंने आपसे बोला था ना कि फोटोग्राफ तीन महीने पुराना हो तब भी आपका तीन महीने से ज़्यादा पुराना है तो भी आपका जो है फॉर्म रिजेक्ट माना, मान, माना जा सकता है। लेकिन फोटोग्राफ आप तीन महीने का भी है, लेकिन अगर आपने फोटो में जल्दी जल्दी कर दिया है, इसलिए मैं आपसे बोलता हूं कि मेरे भाई जब भी आप फॉर्म फिलअप करवाएं वहां बैठें, आराम से अपना चेक करें कि आपने गलती तो नहीं की है। फॉर्म फिलअप करने वाले क्या, बहुत सारे बच्चे क्या होता है टाइम नहीं होता उनके पास, फॉर्म दिए आते हैं भाई आ, आ, साइबर कैफे वाले के पास, भैया इसको फॉर्म फिलअप कर देना मैं सुबह को ले जाऊंगा। ऐसा नहीं करना, क्योंकि उनके पास टाइम नहीं होता है। वो जैसा फोटो आया बस दे देंगे, वो आपसे ये नहीं पूछेंगे भैया ये दूसरा फोटो दे दो, ये बेकार फोटो है, इसमें कुछ कमियां हैं, नहीं, उन्हें कोई मतलब नहीं है कि आपका फॉर्म रिजेक्ट होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए आप जितने भी बच्चे, जितने भी मेरे भाई अब घबराने लग गए हैं कि भैया मेरा फॉर्म रिजेक्ट होगा या नहीं होगा, मैंने ऐसे कर दिया, मैंने वैसे कर दिया है, ऐसे हो गया, ऐसे हो गया है, तो वो बिल्कुल ना घबराएं, बिल्कुल भी ना घबराएं, अपनी तैयारी पर फोकस करें बिल्कुल आराम से। मैं सिर्फ इसलिए आप सभी को बता रहा था ताकि आप बिल्कुल यहाँ पर जो है आराम से जो भी जितने भी भाई हैं जो गलती कर रहे हैं वो इस बात को समझ सकें, ठीक है। अब आपको इस चीज़ को देखकर इस समझ में आ गया होगा कि हमने गलती तो नहीं की है। अगर आपने थोड़ा बहुत मिस्टेक हो गया है भाई, ज़्यादा नहीं हुआ है, जैसे आपने चश्मा पहन के जिसने फोटो खिंचा दिया है उसका फॉर्म रिजेक्ट होगा, सिंपल सी बात बता रहा हूँ। जिसने फोटो को ब्लर कर दिया है उसका फॉर्म रिजेक्ट होगा। तीन महीने से पुराना फोटो एक परसेंट चल भी जाएगा, तीन महीने से पुराना फोटो है। कभी कभी क्या होता है ना कि हम एक साल तक ऐसे ही रहते हैं, क्या पता वहां पर आपका चेहरा मैच हो जाए, उसको थोड़े पता है। लेकिन इस बार आपका मैच नहीं होगा मेरे भाई, इस चीज में तो वो पहले ही रिजेक्ट कर देते हैं, क्योंकि उनको फोटो ब्लर आ रहा है, उनको फोटो सही से नहीं दिखाई दे रहा है, तो वो कैसे आपका फोटो वहां पर देंगे, समझ रहे हो। तो इसलिए आपका फोटो अच्छे से दिखाई देना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको समझ में आ चुकी हैं कि किस तरीके से आपका फोटो रिजेक्ट हो सकता है, फोटो ब्लर हो सकता है, फोटो चश्मा पहन के खिंचाएंगे तो भी रिजेक्ट हो सकता है, सिग्नेचर उल्टा सीधा कर दिया है तो, तो भी रिजेक्ट हो सकता है। देखो यहाँ पर एक भाई ने, यहाँ देखो no signature blurred, signature signature not as per format, यानी सिग्नेचर ब्लर कर दिए, फोटो की जगह सिग्नेचर ब्लर हो गए। तो सिग्नेचर और फोटो बहुत ज़्यादा संभाल के आपको भरना है, समझ रहे हो। एक छोटी सी मिस्टेक आपकी पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर सकती है। तो यहाँ पर सतर्क रहें और अपनी तैयारी में बिल्कुल लगे रहें। जल्द से जल्द आप सभी को एडमिट कार्ड प्लस स्टेटस आपको देखने को मिल जाएंगे। तो thank you all of all, जय हिंद, वंदे मातरम।